तो कैसे हैं आप सभी लोग, स्वागत है आप सबका कंपटीशन एंड you में। मैं विशाल शर्मा आप सभी के साथ। पोर्शन चल रहा है योजनाओं का, दो क्लासें हो चुकी हैं, ये है क्लास नंबर थ्री। इससे पहले हमने जो आखिरी योजना पढ़ी थी, कहाँ भाई, हाँ, वो थी रोजगार छतरी योजना। जी हाँ, हर क्लास में हम केवल दस योजना को कर रहे हैं और इन्हें बार बार आप रिकॉल करते रहना, वरना इन्हें बच्चे भूल जाते हैं बहुत तेज़ी से। और सबसे ज़्यादा भूलते हैं इसकी डेट ऑफ बर्थ, मतलब डेट ऑफ बर्थ ही हुई ना, तो सबसे ज़्यादा भूल जाते हैं बच्चे डेट ऑफ बर्थ। तो आखिरी हमने योजना पढ़ी थी वो थी रोजगार छतरी योजना। आज हम चलते हैं ट्वेंटी वन पर और आज की पहली योजना है ये, वैसे ट्वेंटी वन है, ठीक है। चलिए देखते हैं ट्वेंटी वन योजना का नाम है युवा हब योजना। युवा हब योजना, जी हाँ, योजना का नाम है युवा हब योजना। डेट ऑफ बर्थ क्या है योजना की? अगर हम बात करते हैं योजना की डेट ऑफ बर्थ तो याद रखना ग्यारह जून दो हज़ार बीस, ग्यारह जून दो हज़ार बीस, ये ज़रूर याद रखना, एग्जाम में जब बनती है तो डेट याद नहीं होती है। ओके, क्या कर दिया ये, चलिए ग्यारह जून सन दो हज़ार बीस युवा हब योजना। सब काम क्या है, नाम से पता चल रहा है, है तो युवाओं के लिए, पर युवाओं के लिए क्या है, तो युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए है। समझ जाना, युवाओं को आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर, युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, बनाने के लिए प्रत्येक जिले में युवा हब की स्थापना करना। प्रत्येक जिले में, प्रत्येक जिले में युवा हब की स्थापना करना, युवा हब की स्थापना करना। जी हाँ, प्रत्येक जिले में युवा हब की स्थापना करना। तो अब ये बात समझ में आ रही है कि कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ों में अगर देखें तो केवल एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि डेट ऑफ बर्थ क्या है। बाकी आप इसे बड़े आराम से याद कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट योजना पर, ट्वेंटी टू पर। यह आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान बहुत ही बढ़िया है, एग्जाम में एक दो बार आ चुकी है। आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान, जी हाँ, रोजगार अभियान।
रोजगार अभियान। अब पूछा जाए कि इसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, है ना, तो आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान की जो डेट ऑफ बर्थ है वह है जून 2019। जून 2019 याद रखनी होगी, जून 2019 इसकी डेट ऑफ बर्थ है। साहब इसका काम क्या है, मतलब उद्देश्य क्या है, तो आपको याद होगा एक बला आई थी जिस बला का नाम था कोविड, जिसे नाम दे दिया गया था कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन के दौरान, कोविड नाइन्टीन के दौरान राज्य में, राज्य में लौटे श्रमिकों का रोजगार या को रोजगार को रोजगार को होना चाहिए, को रोजगार उपलब्ध कराना, उपलब्ध कराना। <coughs> सॉरी। तो आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान की जो मेन चीज़ है वो यही है कि डेट क्या है इसकी, डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो वो याद रखना जून 2019 है। काम क्या था सब कोविड नाइन्टीन के टाइम पर जो राज्य में लौटे हुए श्रमिक थे, जो श्रमिक बाहर रहते थे और लौट आकर अपने ही राज्य में, तो उनके लिए रोजगार का प्रबंध करना ये इसकी जिम्मेदारी थी। तो एक अगली योजना ये है प्रभु की रसोई। एग्जाम में कई बार इससे क्वेश्चन आ चुके हैं प्रभु की रसोई से, याद रखना प्रभु की रसोई, प्रभु की रसोई। तो प्रभु की रसोई की अगर हम बात करते हैं तो डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो याद रखना डेट ऑफ बर्थ इसकी नॉर्मल से है 2017 से शुरू हुई थी और ये शुरू हुई थी सहारनपुर से। तो यहाँ से क्वेश्चन ये भी बनता है कि यह योजना कहाँ से शुरू हुई है, तो याद रखना सहारनपुर में ये काम हुआ है। अब इसका काम क्या है साहब, उद्देश्य क्या है इसका, तो बहुत सिंपल सा, समाज के गरीब वर्ग के लोगों को, याद रखना समाज के गरीब वर्ग के लोगों को दिन में एक बार, दिन में एक बार निःशुल्क निःशुल्क भोजन प्रदान करना, निःशुल्क भोजन प्रदान करना। तो ये भी बड़ी आसान सी है, बस याद रखना कि कब आई थी, है ना। रसोई से समझ जाओगे भैया भोजन देने की ही बातचीत हो रही है, है ना, बहुत बड़े आराम से समझ सकता है बच्चे से कि यहाँ भोजन देने की ही बात हो रही है, रसोई की बात हो रही है, तो छोटी सी कहानी ज़्यादा नहीं है। अगला है कन्या विद्याधन योजना। कन्या विद्याधन, विद्याधन योजना। जी हाँ, कन्या विद्याधन योजना। डेट ऑफ बर्थ क्या है साहब? सर डेट ऑफ बर्थ है सन 2012। कन्या विद्याधन की जो डेट ऑफ बर्थ है वह है सन 2012। चलिए, सब उद्देश्य क्या है? देखिए उद्देश्य आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। ऐसी देखिए ऐसी योजनाओं के उद्देश्य याद करना कोई भारी बात नहीं है। कन्या मतलब लड़की, समझ गए होंगे। विद्याधन मतलब विद्या के लिए धन, पढ़ाई के लिए पैसा, बस इतना ही तो है। तो बस इसे थोड़ी सी स्टोरी में लिख दो ताकि आपको याद रहे। हाँ बस याद होनी चाहिए कितना पैसा है ना, <laughs> बाकी तो याद हो जाएगा। छात्राओं को, छात्राओं को शिक्षा के लिए, शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करना। क्या करना? प्रोत्साहित करना। अब भैया बच्चा प्रोत्साहित कब होगा? जब बारहवीं कक्षा के लिए प्रोत्साहित, प्रोत्साहन राशि कितनी मिले? तीस हजार मिले, तब जाके बच्चा प्रोत्साहित हो जाएगा हमारा। बस हो गई याद। डेट ऑफ बर्थ याद रखना सन 2012। योजना नंबर 25 की अब बात कर लेते हैं। इसका नाम है किशोरी शक्ति योजना। जी हाँ, क्या नाम है? किशोरी शक्ति योजना। देखो मैं इनकी और भी बहुत सारी डिटेल करा सकता हूँ, लेकिन जो मेन चीज़ है हम केवल उसी पर काम कर रहे हैं, तो इसलिए अपने हिसाब से देखते रहना। किशोरी शक्ति योजना साहब लॉन्च कब हुई है, डेट ऑफ बर्थ कौन से ईयर की है, तो बता देना कि 2000 से लेकर 2001 के बीच की ये कहानी चल रही है। <coughs> कब से? 2000 से 2001 के बीच की कहानी चल रही है। अब देखो डिटेलिंग क्या कहती है इसकी। किशोर लड़कियों को, लड़कियों को प्रजनन स्वास्थ्य समस्याएं एवं अधिकारों के प्रति जागरूक करना। तो यहाँ पर जो मेन चीज़ है, देखो इसे समझना। <clears throat> कह रहा किशोर लड़कियों को किसके लिए? प्रजनन, स्वास्थ्य जैसी समस्याओं एवं उनके अधिकारों एवं उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना। तो यहाँ से ये प्रश्न बन सकता है, इन तीनों पॉइंटों से भी याद रखना। तो किशोर शक्ति योजना कब आई है? 2000 से 2001 के टाइम पर आई है। और क्या उद्देश्य है भैया इसका? सिंपल सी कहानी, इसका उद्देश्य है कि किशोर लड़कियों को प्रजनन, स्वास्थ्य समस्याएं और उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना। बहुत सीधी सीधी सी कहानी, कोई भी इसके अंदर रॉकेट साइंस नहीं है। योजना नंबर 26 की बात कर लेते हैं। योजना नंबर 26 क्या है? बाल श्रमिक विद्याधन योजना। बाल श्रमिक विद्याधन, बहुत ही बुरा लिखा है मैंने विद्याधन, विद्याधन क्या कर रहा हूँ, चलिए विद्याधन योजना ना फाइन। चलिए लॉन्च कब हुई है भैया? डेट ऑफ बर्थ क्या है बाल श्रमिक विद्याधन योजना? तो 12 जून 2020 की ये कहानी है, 12 जून 2020 की ये कहानी है। अब साहब उद्देश्य क्या है? देखो नाम से पता चल रहा होगा, श्रमिक मतलब मजदूर, बाल मतलब बच्चे, विद्याधन का मतलब विद्या के लिए धन योजना। अभी किशोरी के लिए थी कन्या कन्या विद्याधन योजना थी, जिसकी अभी बात की 2012 में आई थी। ये बात हो रही है बाल श्रमिक विद्याधन योजना की। तो कामकाजी बच्चों को, कैसे बच्चों को? कामकाजी बच्चों को, कामकाजी बच्चों को स्कूल भेजने के लिए, स्कूल भेजने के लिए, कामकाजी बच्चों को स्कूल भेजने के लिए बारह सौ रुपये, बारह सौ रुपये प्रति माह, प्रति माह अनुदान देना, अनुदान देना। बच्चों को कितने रुपए मिलने की बात करी? बारह सौ रुपये प्रति माह। स्कूल भी जाएगा, पैसा भी मिलेगा, सब चीज़ रहेगी। तो ये बाल श्रमिक विद्याधन योजना है जो कि 12 जून 2020 को लॉन्च हुई है। काम क्या है कि कामकाजी बच्चों को स्कूल भेजने के लिए बारह सौ रुपये प्रति माह अनुदान देना, जिससे एक लालच में बच्चा स्कूल जाए, पढ़े, और क्योंकि वो बाल श्रमिक है तो करोड़पति तो होगा नहीं, उसके घर में पैसे की आवश्यकता रही होगी, इसीलिए उसे क्या करना, थोड़ा सा पैसा भी मुहैया करा देना। ये वाली बात यहाँ पर देखने के लिए है। चलते हैं नंबर 27 पर।
नंबर 27, इसका नाम है यूपी भाग्य लक्ष्मी योजना। यूपी भाग्य लक्ष्मी योजना, यूपी भाग्य लक्ष्मी योजना इसका नाम है। जैसे कि नाम है वैसे इसका काम है। तो सबसे पहले आपका काम है कि ये बताना डेट ऑफ बर्थ क्या है साहब। ये 2017 में लॉन्च हुई है। कब हुई है? 2017 में लॉन्च हुई है। साहब उद्देश्य क्या है इसका ये बता दो अब तो। तो नाम से पता चल रहा है भाग्य लक्ष्मी है ना। तो गरीबी रेखा से नीचे, समझना, गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों में लिखते थे, चलिए, गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों के परिवारों में जन्मे नवजात बच्चों के लिए, नवजात बच्चों के लिए सरकार की ओर की ओर से वित्तीय सहायता। कैसी सहायता? वित्तीय सहायता देना, ये इसका उद्देश्य है। बनाम से पता चल रहा भाग्य लक्ष्मी, लक्ष्मी मतलब पैसा, ठीक है। कब आई है? 2017 में ये लॉन्च हुई है। चलते हैं 28 की तरफ। योजना नंबर 28। 28 आपसे क्या कह रही है? यूपी पेंशन योजना। <clears throat> UP pension योजना, UP पेंशन योजना सब बर्थडे कब मनाया जाता है? 2019 को, मतलब 2019 में ये लॉन्च हो गई है। अब देखिए 2019 में लॉन्च तो हुई है, पर इस योजना के अंदर तीन योजनाएं शामिल हैं। इस चीज़ को भी समझ लेना पहले तो। इस योजना में, इस योजना में तीन पेंशन योजना, तीन पेंशन योजना शामिल है। तीन पेंशन योजना शामिल हैं। इस योजना के अंदर तीन पेंशन योजना शामिल हैं, जिसमें से नंबर वन पर आती है यूपी वृद्धावस्था, यूपी वृद्धावस्था पेंशन योजना। पेंशन योजना जो आपको क्या देती है? आठ सौ रुपया, वो भी मंथली, है ना, आठ सौ रुपये प्रति माह इसमें मिलते हैं। दूसरी योजना आती है यूपी विधवा, यूपी विधवा पेंशन योजना, ये कितने रुपए देती है साहब? इसमें है पाँच सौ रुपया पर मंथ, पाँच सौ रुपया पर मंथ। तीसरी इसी में आती है यूपी विकलांग, यूपी विकलांग पेंशन योजना, और इसमें कितना रुपया मिलता है साहब? इसमें भी पाँच सौ रुपया पर मंथ मिलता है, पर मंथ मिलता है। तो तीनों योजना है और ये तीनों योजना दो हज़ार उन्नीस में आई है। तो यूपी पेंशन योजना के अंदर यूपी वृद्धावस्था पेंशन योजना आठ सौ रुपये के साथ, यूपी विधवा योजना पाँच सौ रुपये के साथ और यूपी विकलांग योजना ये भी आपकी, ये भी आपकी पाँच सौ रुपये के साथ। बाहर भुंटे वाला आया शायद, वो अपना तबला बजा रहा है, वो भगोना टाइप भुंटा समझते हैं, वो भुंटे बेचने वाला आता है, वही है। चलिए, इतनी आवाज़ तो आ जाती है क्लास के अंदर भी, क्लास के घर के अंदर कहना ज़्यादा उचित होगा इस समय तो। चलिए ट्वेंटी नाइन, योजना नंबर ट्वेंटी नाइन पर चलते हैं। चलिए योजना नंबर ट्वेंटी नाइन, रानी लक्ष्मीबाई पेंशन योजना। रानी लक्ष्मीबाई पेंशन योजना। तो रानी लक्ष्मीबाई पेंशन योजना कब लॉन्च हुई थी साहब? ये हुई थी सन 2012 में लॉन्च। उद्देश्य क्या है इसका, तो समझेंगे इसका उद्देश्य क्या है। बीपीएल सूची में, बीपीएल सूची में शामिल, बीपीएल सूची में शामिल ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति किसी अन्य पेंशन का, किसी अन्य पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा हो, जिसे ऐसे व्यक्ति जिसे, या जिसे होना चाहिए, जिसे किसी अन्य पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा होता, नहीं मिल रहा होता, नहीं मिल रहा होता उन्हें, नहीं मिल रहा होता है उन्हें चार सौ रुपया, चार सौ रुपया प्रति माह दिया जाता है, दिया जाता है। तो ये बात समझ में आ गई होगी, है ना। नेक्स्ट चलते हैं नंबर थर्टी पर। नेक्स्ट है नंबर थर्टी। आइए देखते हैं नंबर थर्टी में हमारे लिए क्या है। यहाँ पर है भाग्य लक्ष्मी योजना। भाग्य लक्ष्मी योजना।
कौन सी है? भाग्य लक्ष्मी योजना। लॉन्च कब हुई है साहब? 2024 में हुई है। कब हुई है? 2024 में हुई है। योजना चाहती क्या है, कहती क्या है? ये कहती है कि यूपी सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार बच्ची के जन्म पर, बच्ची के जन्म पर परिवारों को विशेष सहायता प्रदान करती है, प्रदान करती है। बड़ी सिंपल सी कहानी है। इसी के अंदर दूसरा पॉइंट है, वे पचास हजार रुपये तक का एक बॉन्ड देते हैं। वे पचास हजार रुपये तक का एक बॉन्ड देते हैं। बॉन्ड में क्या होता है बच्चों, जब लड़की 21 साल की होती है, होती है या हो जाती है तो यह बॉन्ड 2 लाख रुपए में बदल जाता है। कितने में बदल जाता है? 2 लाख रुपए में बदल जाता है। तो ये कहानी इससे क्या होता है कि इक्कीस साल की हो गई, शादी विवाह या अन्य पढ़ाई के लिए पैसे की ज़रूरत होगी तो यहाँ से वो पैसे की पूर्ति आसानी से की जा सकती है। तो ये है वो है चीज़। तो यहाँ पर हमने आज फिर से 10 योजनाएं देखी। आइए एक बार इन्हें रिकॉल कर लेते हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ, रिकॉल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। <clears throat> बात करते हैं युवा हब योजना। सब युवा हब योजना कब आई है? 11 जून 2020 को। युवा हब योजना 11 जून 2020 को। युवा हब योजना का काम क्या है? ये युवाओं को क्या करने के लिए? आत्मनिर्भर, जी हाँ, आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रत्येक जिले में युवा हब की स्थापना करना इसका काम है। आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश अभियान, जी हाँ, जून 2019 में आया था। कोविड नाइन्टीन के दौरान राज्यों में लौटे श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराने का कार्य इसने किया था। कब आया था? जून 2019 में। प्रभु की रसोई 2017 में शुरू हुई है, सहारनपुर से शुरू हुई है, याद रखना। काम क्या है? गरीब वर्ग के, समाज के गरीब लोगों को दिन में एक बार निःशुल्क भोजन प्रदान करना इसका काम है। बड़े आराम से समझ जाएंगे। कन्या विद्याधन योजना 2012 में आई है। छात्राओं को शिक्षा देने के लिए प्रोत्साहित करना और बारहवीं कक्षा के लिए प्रोत्साहन राशि कितनी थी? तीस हजार रुपये यहाँ पर <clears throat> फिक्स कर दी गई थी। किशोरी शक्ति योजना ये 2002 सॉरी 2000 से 2001 के बीच में आई है। इसका काम क्या है कि लड़कियों को प्रजनन स्वास्थ्य समस्याएं एवं अधिकारों के प्रति जागरूक करना। बाल श्रमिक विद्यादान योजना ये 12 जून 2020 को आई है। बाल श्रमिक विद्यादान योजना कब आई है? 12 जून 2020 को। कामकाजी बच्चों को स्कूल भेजने के लिए कितने रुपया? बारह सौ रुपया महीना का अनुदान देना। नेक्स्ट है यूपी भाग्य लक्ष्मी योजना जो कि 2017 में लॉन्च हुई थी। गरीबी रेखा से नीचे परिवारों में जन्मे नवजात बच्चों के लिए सरकार की ओर से वित्तीय सहायता देना। यूपी पेंशन योजना आपको बताया इसे तीन भागों में बांटा गया, 2019 में ये लॉन्च हुई थी। तीन भाग हैं, यूपी वृद्धावस्था पेंशन योजना आठ सौ रुपये के साथ, यूपी विधवा पेंशन योजना पाँच सौ रुपये के साथ और यूपी विकलांग योजना पाँच सौ रुपये के साथ, ये याद रखना। रानी लक्ष्मीबाई पेंशन योजना 2012 में इसे लॉन्च किया गया था। बीपीएल सूची में शामिल ऐसे व्यक्ति जिन्हें किसी प्रकार की अन्य पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा होता है तो उन्हें क्या होता है, चार सौ रुपये प्रति माह की पेंशन यहाँ पर की गई थी। भाग्य लक्ष्मी योजना सन 2024 में लॉन्च हुई। यूपी सरकार में बच्चे के जन्म पर परिवारों को एक विशेष सहायता प्रदान करना, विशेष सहायता के रूप में क्या दिया जाएगा, एक पचास हज़ार रुपये का बॉन्ड दिया जाएगा। जब लड़की इक्कीस साल की हो जाएगी तब यह बॉन्ड, तब यह बॉन्ड कितने का हो जाएगा, सब दो लाख का हो जाएगा। तब इसे पढ़ाई या अन्य शादी वगैरह कामों में प्रयोग में लाया जा सकता है। तो ये थी आज की हमारी दस योजनाएं। तीसरी क्लास ये थी और यहाँ पर हमने पूर्ण कर ली हैं तीस योजनाएं। अगली क्लास में हम अगली योजनाओं को देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, आपका दिन शुभ हो।